नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand विधानसभा में एक लाख करोड़ का बजट पेश। Jharkhand विधानसभा में रामेश्वर उरांव ने एक पॉइंट जीरो एक करोड़ रुपए का बजट पेश किया, जो कि पिछले साल की तुलना में अधिक है। उन्होंने बजट शुरू करने से पहले Jharkhand के महापुरुषों को याद करते हुए कहा कि जो काम जनता को प्रिय लगे वही काम करना चाहिए। उन्होंने कहा कि बजट केवल आय व्यय का दस्तावेज नहीं है, ये सरकार की सोच और नियत का प्रतिबिंब है। सरकार इस साल सभी लोगों के हितों को ध्यान में रखकर एक पॉइंट जीरो एक लाख करोड़ रुपए का बजट पेश कर रही है। उससे पहले वित्त मंत्री रामेश्वर उरांव ने सरकार द्वारा किए गए कार्यों का उल्लेख भी किया, जिसमें राज्य की जीडीपी के साथ साथ सरकार द्वारा चलाए गए आपके द्वारा आपकी सरकार योजना समेत तमाम योजनाओं का जिक्र किया। Jharkhand बोर्ड दसवीं परीक्षा के लिए एडमिट कार्ड जारी। Jharkhand एकेडमिक काउंसिल की ओर से दसवीं परीक्षा के लिए एडमिट कार्ड जारी कर दिया गया है। जैक की आधिकारिक वेबसाइट पर jac dot Jharkhand dot G O V dot in पर जाकर एडमिट कार्ड डाउनलोड किया जा सकता है। हालांकि जैक 2022 परीक्षा में शामिल होने वाले स्टूडेंट अपने संबंधित स्कूल से ही अपना एडमिट कार्ड प्राप्त कर सकते हैं। बता दें कि एडमिट कार्ड डाउनलोड करने की सुविधा स्टूडेंट को नहीं दी गई है। स्कूलों द्वारा ही एडमिट कार्ड डाउनलोड कर स्टूडेंट में बांटा जाएगा। Jharkhand एकेडमिक काउंसिल ने 24 मार्च से 20 अप्रैल 2022 तक आयोजित होने वाली आगामी बोर्ड परीक्षाओं के लिए जैक कक्षा दसवीं एडमिट कार्ड 2022 जारी किया है। Jharkhand सरकार के बजट की 10 बड़ी बातें। गुरुजी क्रेडिट कार्ड योजना, इसके तहत उच्चतर शिक्षा के लिए Jharkhand के गरीब छात्र छात्राओं को जमीन बंधक रखकर ऋण मुहैया कराने में बैंक आनाकानी करते हैं। इस लिहाज से संकट को दूर करने के लिए राज्य सरकार ने गुरुजी क्रेडिट कार्ड योजना की शुरुआत की है। एक रुपये में दाल, राज्य के ग्रामीण क्षेत्रों से कुपोषण की समस्या को दूर करने के लिए दाल वितरण योजना शुरू करने का निर्णय लिया गया है। इसके तहत राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम एवं Jharkhand राज्य खाद्य सुरक्षा योजना से आच्छादित परिवारों को प्रति माह एक रुपये किलो दाल की दर से उपलब्ध कराने का निर्णय लिया गया। बयालीस हजार टैब, राज्य सरकार ने गुणवत्तापूर्ण शिक्षा का लक्ष्य प्राप्त करने के लिए ज्ञानोदय योजना के अंतर्गत विद्यालयों में गणित एवं विज्ञान लैब का अधिष्ठापन करने का निर्णय लिया और डिजिटल शिक्षा के लिए शिक्षकों को बयालीस हजार टैब उपलब्ध कराने का निर्णय लिया है। 300 बेड के अस्पताल होंगे। राज्य सरकार ने चिन्हित जिलों के जिला अस्पताल को 300 बिस्तरों वाले अस्पताल में अपग्रेड करने का निर्णय लिया है।
Jharkhand सरकार के बजट की 10 बड़ी बातें में 100 एग्री स्मार्ट गांव का भी होगा चयन। राज्य में विधायकों के अनुशंसा पर एग्री स्मार्ट ग्राम योजना के अंतर्गत 100 गांवों का चयन किया जाएगा। इस चयनित गांव में गैस एनालिसिस कर विभिन्न कर योजनाओं से कवरेज करते हुए इन गांवों का समग्र विकास किया जाएगा। 100 यूनिट बिजली बिल माफ। गरीब और किसानों पर बिजली बिल का बोझ कम करने के उद्देश्य से सरकार द्वारा प्रत्येक परिवार को मासिक 100 यूनिट बिजली बिल मुफ्त का प्रस्ताव बजट में है। एक लाख छात्रों का कौशल विकास। राज्य सरकार ने एक लाख युवाओं को कौशल प्रशिक्षण देकर रोजगार स्वरोजगार से जोड़ने का संकल्प लिया है। साहेबगंज में एयरपोर्ट। साहेबगंज को मल्टी मॉडल हब के रूप में विकसित करते हुए सड़क, रेल और जल मार्ग के अलावा वायु मार्ग से जोड़ने का संकल्प लिया गया है। मुख्यमंत्री ने Jharkhand के किसानों की हालात पर जताई चिंता। मुख्यमंत्री Hemant Soren से गुरुवार को विधानसभा स्थित मुख्यमंत्री कक्ष में राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक के अध्यक्ष डॉक्टर जी आर चिताला ने मुलाकात की। भेंटवार्ता के क्रम में बैंकों द्वारा राज्य में गरीब तबके के लोगों सहित किसानों तथा जरूरतमंदों को प्राथमिकता के साथ ऋण मुहैया कराने सहित कई मुद्दों पर चर्चा हुई। मुख्यमंत्री Hemant Soren ने नाबार्ड के अध्यक्ष से कहा कि ग्रामीण अर्थव्यवस्था की मजबूती तथा स्वरोजगार के लिए राज्य सरकार निरंतर प्रयासरत है। राज्य में कृषि की असीम संभावनाएं हैं। राज्य में अधिक से अधिक किसानों को बैंक से किसान क्रेडिट कार्ड की सुविधा प्रदान की जाए, इस पर नाबार्ड को पहल करने की आवश्यकता है। Jharkhand पंचायत चुनाव को लेकर तैयारियां तेज। राज्य में जल्द ही पंचायत चुनाव होने वाले हैं, लिहाजा चुनाव से पहले सूबे के तमाम जिलों में तैयारियां भी तेजी से कर दी गई है। प्रखंड स्तर पर अधिकारी अभी से तैयारी में जुट गए हैं और चुनाव से पहले तमाम तैयारियां पूरी कर लेना चाहते हैं। चुनाव की घोषणा से पहले तमाम अधिकारी अपने अपने जिले में बैठकर तैयारियों को अंतिम रूप देने की कोशिश में जुट गए हैं। इसी कड़ी में लोहरदगा के भंडरा प्रखंड कार्यालय में बीडीओ रंजीत कुमार सिन्हा ने बैठक की, जिसमें बीएलओ, पर्यवेक्षक, पंचायत सचिव शामिल हुए। मोरहाबादी से हटाए गए दुकानदारों को वेंडिंग जोन में जमीन आवंटित करने का आदेश। Jharkhand की राजधानी Ranchi के मोरहाबादी से हटाए गए दुकानदारों की ओर से दाखिल याचिका पर Jharkhand हाई कोर्ट में सुनवाई हुई। जस्टिस राजेश शंकर की अदालत में यह मामला सुनवाई के लिए सूचीबद्ध है। पिछली सुनवाई में अदालत ने नगर निगम से पूछा था कि दुकानदारों को क्यों हटाया गया। सरकार से पूछा था कि इस क्षेत्र में इस तरह की कितनी घटनाएं हुई है। निगम और सरकार की ओर से सुनवाई के दौरान जवाब दाखिल किया गया। प्रार्थी रोशन कुमार सहित 202 अन्य दुकानदारों की ओर से हाई कोर्ट में याचिका दाखिल की गई थी। सुनवाई के दौरान अदालत को बताया गया था कि बिना किसी नोटिस के मोरहाबादी के दुकानदारों को हटा दिया गया।
Jharkhand में 100 यूनिट बिजली मिलेगी फ्री। Jharkhand की Hemant सरकार ने गरीब लोगों को बड़ी राहत दी है। जल्द ही उन्हें 100 यूनिट बिजली फ्री मिलेगा। गुरुवार को विधानसभा में बजट पेश करते हुए वित्त मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव ने इसकी घोषणा की है। उन्होंने कहा कि बिजली बिल का बोझ कम करने के उद्देश्य से राज्य सरकार गरीब तबके के लोगों को राहत दी है। वहीं अब राज्य में प्री पेड स्मार्ट मीटर लगाने की भी बात कही जा रही है। स्कूली शिक्षा पर सरकार का सबसे ज़्यादा जोर। Jharkhand के वित्त मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव ने बुधवार को तीसरी बार बजट पेश किया। वित्तीय वर्ष 2022-23 के लिए एक लाख एक हज़ार एक सौ एक करोड़ रुपए का बजट पेश किया। इसमें छिहत्तर हज़ार दो सौ तिहत्तर पॉइंट तीन जीरो करोड़ रुपए राजस्व व्यय में और पूंजीगत व्यय पर उनसठ फीसदी वृद्धि करते हुए चौबीस हज़ार आठ सौ सत्ताईस पॉइंट सात जीरो करोड़ रुपए का प्रस्ताव है। इस बार के बजट में राज्य सरकार ने स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के लिए ग्यारह हज़ार छः सौ साठ पॉइंट छः आठ करोड़ रुपए प्रस्तावित किया है। वहीं सबसे कम सूचना एवं जनसंपर्क विभाग के लिए प्रस्तावित किया है। इस विभाग के लिए एक सौ छप्पन पॉइंट जीरो सात करोड़ रुपए प्रस्तावित है। Jharkhand में कोरोना के इक्कीस नए केस मिले हैं, जबकि बासठ मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। Jharkhand में कुल एक्टिव केस की संख्या तीन सौ तिरसठ है। भारत में छप्पन सौ अड़तीस नए केस मिले, जबकि बारह हज़ार दो सौ सैंतालीस मरीज स्वस्थ हुए। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या सड़सठ हज़ार तीन सौ इक्यावन है। Jharkhand के कई जिलों में बढ़ गई महिलाओं में एनीमिया। राज्य के कई जिलों में महिलाओं में एनीमिया की समस्या बढ़ गई है। आर्थिक सर्वेक्षण रिपोर्ट 2021-22 में एन एफ एच एस चार तथा एन एफ एच एस पाँच के आंकड़ों की तुलना करते हुए बताया गया कि राज्य के 24 जिलों में से 10 जिलों में सभी आयु की महिलाओं 15 से उनचास वर्ष में एनीमिया में वृद्धि हुई है। वहीं 14 जिलों में युवा महिलाओं 15 से 19 वर्ष में एनीमिया में वृद्धि हुई है। रिपोर्ट के अनुसार यहाँ संस्थागत प्रसव में काफ़ी सुधार हुआ है। Ranchi में संस्थागत प्रसव की संख्या सबसे अधिक है। रूस और यूक्रेन के बीच दूसरे दौर की वार्ता बेनतीजा। रूस और यूक्रेन के बीच दूसरे दौर की शांति वार्ता समाप्त हो चुकी है, लेकिन यूक्रेन इस वार्ता से संतुष्ट नहीं हुआ है। यूक्रेन की समाचार एजेंसी कीव ने यूक्रेन के राष्ट्रपति के सलाहकार माइखाइलो पोडोलिक के हवाले से लिखा है कि यूक्रेन रूस के साथ दूसरे दौर की वार्ता के परिणाम से असंतुष्ट है और यूक्रेन ने बातचीत में वांछित परिणाम हासिल नहीं किए हैं। साथ ही यह भी कहा गया है कि दोनों देशों जल्द ही तीसरे दौर की वार्ता के लिए आगे आ सकते हैं।
दो लाख से अधिक किसानों के खाते में भेजे 836 करोड़ रुपए। Jharkhand की Hemant सरकार ने तीसरी बार राज्य का बजट पेश किया। राज्य के वित्त मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव ने एक लाख एक हज़ार एक सौ एक करोड़ रुपए का बजट पेश किया है। इस दौरान Jharkhand कृषि ऋण माफी योजना के तहत अब तक दो लाख ग्यारह हज़ार पाँच सौ तीस किसानों को लाभ दिया गया। इसके तहत इन किसानों के खाते में आठ सौ छत्तीस करोड़ रुपए भेजे गए। वित्त मंत्री ने वित्तीय वर्ष 2022-23 में कृषि एवं संबद्ध प्रक्षेत्र के लिए चार हज़ार इक्यानवे पॉइंट तीन सात करोड़ रुपए का बजट प्रस्तावित किया है। Jharkhand के सभी विधानसभा क्षेत्रों में खोले जाएंगे 33 डिग्री कॉलेज। Jharkhand के विधानसभा क्षेत्र में कुल 33 नए सरकारी डिग्री कॉलेज खोले जा रहे हैं। इन कॉलेजों में पठन पाठन सहित प्रशासनिक कार्य निपटाने के लिए प्राचार्य, शिक्षक व कर्मचारी के कुल 924 पद सृजित हुए हैं। हर कॉलेज में शिक्षक व कर्मचारी के 28 पद स्वीकृत किए गए हैं। उच्च व तकनीकी शिक्षा विभाग के प्रस्ताव को पद वर्ग समिति ने स्वीकृति दे दी है। अब अंतिम स्वीकृति के लिए इसे राज्य कैबिनेट में रखा जाएगा। मयूराक्षी एक्सप्रेस के बाद dumka Ranchi एक्सप्रेस की मिली सौगात। dumka वासियों को दूसरी बड़ी सौगात मिली है। गुरुवार को सांसद सुनील सोरेन और डीआरएम ने संयुक्त रूप से dumka Ranchi एक्सप्रेस को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। मयूराक्षी एक्सप्रेस के बाद अब इस ट्रेन की भी सुविधा लोगों को मिलेगी। वहीं dumka रूट पर जल्द ही इलेक्ट्रिक ट्रेन दौड़ने की संभावना सांसद ने जताई है। हटाए गए बाबा मंदिर प्रबंधक। महाशिवरात्रि के दिन देवघर बाबा मंदिर परिसर में कांग्रेस विधायक अंबा प्रसाद के साथ हुए विवाद के बाद डीसी मंजूनाथ भजंत्री ने मंदिर प्रबंधक रमेश परिहस्त को अगले आदेश तक के लिए कार्यमुक्त कर दिया है। गुरुवार को इससे संबंधित पत्र भी जारी कर दिया गया। डीसी मंजूनाथ ने अपने आदेश में कहा है कि महाशिवरात्रि के दिन हुई घटना की जांच चल रही है, इसलिए अगले आदेश तक मंदिर मुख्य प्रबंधक रमेश परिहस्त कार्यमुक्त रहेंगे। चारा घोटाले मामले में सजायाफ्ता लालू प्रसाद की जमानत पर शुक्रवार को सुनवाई होगी। मामला जस्टिस अपरेश कुमार सिंह की अदालत में सुनवाई के लिए सूचीबद्ध है। लालू प्रसाद को सीबीआई की विशेष अदालत ने पाँच साल की सजा और साठ लाख रुपए जुर्माना लगाया है। सजा के खिलाफ लालू प्रसाद ने हाई कोर्ट में अपील दाखिल की है। अधिवक्ता देवर्षि मंडल ने बताया कि लालू प्रसाद ने सजा की आधी अवधि जेल में बिता दी है। बढ़ती उम्र और सत्रह प्रकार की बीमारियों की वजह से उन्हें जमानत की सुविधा मिलनी चाहिए। धन्यवाद।